अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहाँ आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ दो किलो Chicken Biryani की रेसिपी शेयर करने वाली हूं, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। बहुत ही Simple तरीके से मैं इसे बनाकर शेयर करूंगी और मैं यहां पर कोई भी बाहर का पाउडर मसाला इस्तेमाल नहीं करने वाली हूं। घर के पाउडर मसाले से ही हम इसे बनाकर तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस Biryani की रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखते रहिए। अगर इस रेसिपी में आप लोगों को मेरी मेहनत दिख रही है और इस रेसिपी से आपको कुछ भी सीखने को मिलता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करते ज़रूर जाइएगा। साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुंचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं चिकन दम Biryani की रेसिपी, जिसे मैं चूल्हे पर बनाने वाली हूँ, यानी मिट्टी का चूल्हा। तो देखिए यहाँ पर मैंने ले लिया है मिट्टी का चूल्हा, जिस पर मैं छोटा छोटा सा पहले सूखा लकड़ी डाल देती हूँ। बिल्कुल सूखा लकड़ी होगा तो चूल्हा जल्द जल जाता है। उसके बाद मैं यहाँ पर थोड़ा सा किरोसिन ऐड करूँगी और माचिस से मैं पेपर में आग लगाकर इस तरह से डाल दूँगी। किरोसिन डालने से क्या है ना, अगर लकड़ी सूखा रहेगा तो वो जल्द जल जाता है, यानी आग पकड़ लेता है। यहाँ पर हमारा चूल्हा जल चुका है। अब मैं यहाँ पर एक बड़ा सा बर्तन रख लेती हूँ। उसके बाद हमें यहाँ पर आठ लीटर पानी ऐड कर लेना है, क्योंकि मैं यहाँ पर दो किलो चावल को ही बॉईल करने वाली हूँ, तो इसलिए मैं यहाँ पर आठ लीटर पानी ऐड कर लेती हूँ। उसके बाद हमें यहाँ पर कुछ खड़े मसाले और साथ ही हमें यहाँ पर एक पोटला भी बनाकर तैयार करना है। उसके लिए मैंने यहाँ पर एक कप पुदीना, एक कप सौंफ, यहाँ पर हमें लेना है नमक, तेल, नींबू, कुछ खड़े मसाले और साथ ही दो हरी मिर्च। खड़े मसालों में मैंने ले लिया है दो तेज़पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा, उसी के साथ छोटी इलायची और लौंग, और मैंने यहाँ पर ले लिया है काली मिर्च। पहले मैं यहाँ पर तेल डाल देती हूँ, इसी के साथ हमें नमक डाल देना है। सभी की क्वांटिटी मैं वीडियो में मेंशन कर दी हूँ, आप लोग देख सकते हैं। और उसके बाद हमें खड़े मसाले डाल देना है, हरी मिर्च डालना है और मैं यहाँ पर आधी नींबू का रस डालकर उसके बाद उस नींबू को मैं उसी पानी पर डाल दूँगी। नींबू का रस डालने से क्या है ना, चावल बिल्कुल चिपचिपा नहीं बनेगा, खिला खिला बनेगा, यानी टूटेगा भी नहीं वो। तो अब हमें यहाँ पर पुदीना और सौंफ का इस तरह से हमें एक पुटला तैयार कर लेना है। उसके बाद हमें इसे पानी पर डाल देना है, इसका फ्लेवर पानी में आ जाएगा। तो देखिए मैंने पुटला तैयार कर लिया है। अब मैं यहाँ पर इस तरह से डाल देती हूँ पानी में और पानी के खोलने का हमें इंतज़ार करना है। अब मैंने यहाँ पर देखिए चावल दो किलो लिया है, लॉन्ग ग्रेन्स बासमती चावल, जिसे मैंने पानी से साफ़ करने के बाद चावल के ऊपर तक पानी रखा है, ताकि जब हम इसे आधे घंटे के लिए रखेंगे भिगोकर, चावल थोड़ा सा लंबा हो जाएगा और बॉईल होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इसी दरमियान हमें यहाँ पर चिकन में मैरिनेट कर लेना है मसाला। यहाँ पर मैंने दो किलो चिकन को अच्छी तरह से पानी से साफ़ कर लिया है। अब मैं यहाँ पर चार चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देती हूँ।
अब मैं यहाँ पर 250 ग्राम दही ऐड कर लेती हूँ। फ्रेश दही का इस्तेमाल कीजिएगा जब भी Biryani बनाएं। तो मैंने यहाँ पर दही डाल दिया है। अब मैं यहाँ पर आधी चम्मच से थोड़ा सा कम हल्दी पाउडर डाल देती हूँ। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर हमें लेना है। अब मैं यहाँ पर ढाई चम्मच जीरा पाउडर डाल देती हूँ। इसी के साथ मैं यहाँ पर तीन चम्मच धनिया पाउडर डाल देती हूँ। दो किलो Chicken Biryani में जितने भी मसाले जाते हैं मैं यहाँ पर आप लोगों को उसकी क्वांटिटी बता दे रही हूँ। अब मैं यहाँ पर दो चम्मच नमक डाल देती हूँ। नमक हमने पानी में भी ऐड किया है चावल को बॉईल करते वक्त। अब मैं यहाँ पर दो चम्मच Garam Masala Powder डालती हूँ, जिसकी रेसिपी मैंने अपलोड कर दी है, उसकी लिंक मैं डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर, आप देख सकते हैं। दो हरी मिर्च मैंने डाल दी है। ढाई सौ ग्राम प्याज को मैंने बारीक काट कर इस तरह से फ्राई कर लिया है। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा प्याज डाल देती हूँ। बाद हमें बाद में हमें बाकी का प्याज जो है उसमें मसाले मिलाकर दम पर इस्तेमाल करेंगे। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर मैं एक कप पुदीने के पत्ते डाल देती हूँ। पुदीने का पत्ता बिल्कुल फ्रेश लीजिएगा। अब हमें क्या करना है, सभी चीज़ों को अच्छी तरह से चिकन में मिक्स कर लेना है, मिला लेना है। और इस चिकन को हमें रखना है आधे घंटे के लिए साइड पर। तो हमारा चिकन में मैंने मसाले अच्छी तरह से मिला लिया है। अब मैं इसे साइड पर रख लेती हूँ आधे घंटे के लिए। तो देखिए यहाँ पर जो है आधा घंटा हो चुका है, पानी भी अच्छी तरह से खौलने लगा है, आप देख सकते हैं। अब हमें यहाँ पर चावल ऐड कर लेना है। चावल को मैंने आधे घंटे से पानी में भिगो कर रखा हुआ है। सभी चावल को हम यहाँ पर डाल देंगे इस तरह से। चावल डालने के बाद हमें अच्छी तरह से चम्मच चला लेना है, नहीं तो चावल नीचे जाकर बैठ जाएंगे। और चावल को हमने आधे घंटे के लिए भिगो कर रखा हुआ था, तो इसलिए चावल बॉईल होने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। एक कन रखेंगे बचा कर चावल का, उसके बाद हम उसे दम पर रखेंगे। तो एक कन होने तक ही हमें इसे पकाना है, उससे ज़्यादा हम इसे नहीं पकाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है चावल 75% तक कुक हो चुका है, यानी इसमें एक कन अभी बचा है। इसे हम दम पर पकाएंगे। तो चलिए हम इसे पानी से छान लेते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने स्ट्रेनर लिया है, जिसके हेल्प से मैं सभी चावल को छान लेती हूँ। और साथ ही हमें यहाँ पर पोटली को भी निकाल देना है और साथ ही हमें यहाँ पर नींबू भी निकाल देना है। सभी चावल को मैंने छान लिया है, इसे मैं साइड पर रखती हूँ। और उसी बर्तन पर हमें यहाँ पर तेल डाल देना है ढाई सौ एम एल के करीब। और तेल को हम अच्छी तरह से गर्म होने के लिए छोड़ेंगे। उसके बाद हमें यहाँ पर खड़े मसाले ऐड करना है। खड़े मसालों में मैंने लिया है एक तेज़पत्ता, एक छोटी चम्मच शाहजीरा, एक छोटी चम्मच साबुत जीरा, दालचीनी का टुकड़ा लिया है, बड़ी इलायची लिया है, छोटी इलायची लिया है, काली मिर्च, लौंग और साथ ही मैंने यहाँ पर जावित्री भी लिया है और एक स्टार फूल लिया है। सभी खड़े मसालों को मैं थोड़े देर के लिए चटकने दूंगी। उसके बाद हमें यहाँ पर मैरिनेट किया हुआ चिकन को ऐड कर लेना है। सभी चिकन को मैं यहाँ पर डाल दूँगी और अच्छी तरह से हमें इसे पकाना है। इस तरह से चम्मच चलाते हुए हमें इसे भूनते रहना है जब तक मसाला अच्छी तरह से पक ना जाए, चिकन का कलर चेंज ना हो जाए, मसाले से तेल ना छोड़ने लगे।
बर्तन को लीड से कवर कर लूँगी। बीच बीच में इसका लीड हटाकर हमें इस तरह से चम्मच चलाते रहना है। बिल्कुल भी पानी हमें ऐड नहीं करना है। चिकन पकने के दौरान पानी छोड़ेगा क्योंकि हमने उसमें दही भी ऐड किया है। तो देखिए मैंने इस तरह से चम्मच चलाते हुए तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए चिकन को पका लिया है और कोरमे का कलर भी आप देख सकते हैं पूरी तरह से चेंज हो चुका है। अब जो है हमें क्या करना है, दम लगाना है। तो यहाँ जो है मैं लकड़ी जो है बड़ा लकड़ी रखी थी इसके अंदर, चूल्हे के अंदर, उसे मैं निकाल देती हूँ क्योंकि हमें यहाँ पर और इसका आग तेज़ नहीं करना है, कम तेज़ में ही हमें इसे दम करना है। अब मैंने यहाँ पर एक चम्मच Garam Masala Powder चिकन कोरमा में डालकर उसे अच्छी तरह से मिला लिया है। बाकी का जो हमने तला हुआ प्याज रखा था उसमें मैं एक चम्मच Garam Masala Powder डाल देती हूँ। एक कप के करीब मैंने यहाँ पुदीना का पत्ता डाला है और साथ ही मैं यहाँ पर एक चम्मच रोज़ पेटल भी ऐड कर लूँगी। इसके बाद हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एक कप दूध। अब मैं यहाँ पर एक चुटकी के करीब डाल देती हूँ सेफ्रॉन और साथ ही हमें यहाँ पर एक चुटकी के करीब केसर फूड कलर भी डाल देना है और साथ ही दो चम्मच हमें लेना है केवड़ा वाटर, दो चम्मच हमें लेना है रोज़ वाटर। इन्हें भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। प्याज का जो हमने मिक्सचर तैयार किया है और इस सेफ्रॉन का जो मिल्क है हमें उसे ऐड करना है दम करते वक्त। तो यहाँ पर देखिए कोरमा हमारा तैयार है। उसके ऊपर हमें इस तरह से चावल ऐड कर लेना है। सभी चावल को हम यहाँ पर लगा देंगे। मैं यहाँ पर लेयर वाली Biryani नहीं बना रही हूँ, डायरेक्ट कोरमे के ऊपर ही हमें सभी चावल को ऐड कर लेना है, अच्छी तरह से फैला लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पर तली हुई प्याज को ऐड कर लेना है। तली हुई प्याज में हमने सभी मसाले मिला लिए हैं। उसके बाद हमें यहाँ पर डाल देना है केसर वाला दूध अच्छी तरह से फैलाकर और साथ ही हमें यहाँ पर डाल देना है देसी घी। देसी घी दम करते वक्त ज़रूर ऐड कीजिएगा Biryani में, इससे फ्लेवर बहुत ही बढ़ जाती है। अब मैंने यहाँ पर देसी घी डाल दिया है डेढ़ सौ ग्राम के करीब। और अब हमें क्या करना है, फॉइल पेपर से अच्छी तरह से इसे कवर करना है, उसके ऊपर उसका लीड लगा लेना है बर्तन का। और अब मैं यहाँ पर रख लेती हूँ गर्म कोयले। अगर हम चूल्हा पर बनाते हैं Biryani तो इस तरह से हमें दम करना होता है, नीचे भी को थोड़ा सा गर्म कोयला रहता है और ऊपर भी इस तरह से हमें रखना होता है। पंद्रह मिनट, पंद्रह से बीस मिनट के लिए मैं इसी तरह से छोड़ दूँगी। तो यहाँ पर आधा घंटा हो चुका है, मैंने दम पर रखा हुआ था। अब मैं इसका लीड हटाकर आप लोगों को दिखा देती हूँ। फॉइल पेपर को हम आहिस्ता से हटाएंगे। बहुत ही खुशबूदार Biryani बनकर तैयार होता है। आप देख सकते हैं गर्मा गर्म हमारा Biryani बिल्कुल बनकर तैयार है। दम मैंने इसे सिर्फ 20 से 25 मिनट के लिए ही रखा हुआ था, यानी हमने उसे उसी तरह से मैंने छोड़ दिया था 20 से 25 मिनट के लिए। उसके बाद मैं इसका लीड हटाकर आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत ही लाजवाब Biryani बनकर तैयार हुआ है। आप देख सकते हैं बिल्कुल खिले खिले चावल बने हैं। चूल्हे पर बनी Biryani की जो टेस्ट होती है ना बिल्कुल अलग होती है। इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब आता है। गैस स्टोव पर तो हम बनाते ही हैं, लेकिन अगर हम इस तरह से चूल्हे पर बनाते हैं तो उसका टेस्ट बहुत ही अलग आता है। बहुत ही मज़ेदार की Biryani बनी है माशाल्लाह से। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। कोई भी मैंने यहाँ पर बाज़ार के पाउडर मसाले का इस्तेमाल नहीं किया है, घर के मसालों के साथ ही मैंने इसे बनाकर तैयार किया है।
दो किलो Biryani में आप बारह लोगों को खिला सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार की Biryani है, आपकी तारीफ़ ही तारीफ़ होने वाली है। बहुत ही खुशबूदार Biryani बनकर तैयार होती है। गरम मसाला की पाउडर की जो रेसिपी है मैंने अपलोड कर दी है, उसकी लिंक मैं डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर, आप चाहें तो देख सकते हैं किस तरह से आप Garam Masala Powder बनाकर स्टोर कर सकते हैं। बहुत दिनों के लिए रख सकते हैं स्टोर करके, उसकी खुशबू बिल्कुल बरकरार रहती है। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा Chicken Biryani बिल्कुल बनकर तैयार है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर इस वीडियो में मेरी मेहनत दिखती है आप लोगों को और इस वीडियो से, इस रेसिपी से आपको कुछ भी सीखने को मिलता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करते जाइएगा और साथ ही इस वीडियो को LIKE SHARE भी ज़रूर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। तो फ्रेंड्स, अगर आज की रेसिपी सच में आप लोगों को पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को LIKE SHARE और मेरे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कीजिए और साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा। उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुंचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।